तो फ्रेंड्स तो चलिए आज बनाते हैं होली स्पेशल mawa gujiya. तो प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। इसके लिए मैंने एक बर्तन में सत्तर ग्राम चीनी लिया है और पचास एम एल पानी लिया है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और फ्लेम को लो करके इसकी चाशनी बना लेंगे। जब तक हमारी चाशनी तैयार हो रही है, तब तक हम डो तैयार कर लेंगे। एक कटोरी मैदा लेंगे। ये पचास ग्राम मैदा है। इसमें एक चम्मच भर के हम घी डालेंगे और चुटकी भर नमक डालेंगे। यहाँ पर हमें घी का यूज़ करना है, तेल का भी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है हमें, इससे स्वाद में काफ़ी अंतर आ जाएगा। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे दो से तीन मिनट तक के लिए। ये अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब इसमें हल्का हल्का पानी डालकर इसका सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। डो तैयार करने में एक से दो मिनट का टाइम लगेगा और ये अच्छे से सॉफ्ट तैयार हो जाएगा। डो हमारा बन के तैयार है तो इसे ढककर हम दस से पंद्रह मिनट तक के लिए रेस्ट पे रख देंगे। अब हम इसकी फीलिंग तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने ये मार्केट का मावा लिया है, ये 120 ग्राम मावा है। अब इसमें दो चम्मच मैंने कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाले हैं और आधा चम्मच नारियल का पाउडर डाला है। इसमें मैंने कोई चीनी या यूज़ नहीं किया है। अगर आपको मीठा पसंद हो तो आप चीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं एक चम्मच। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन्हें ज़्यादा बारीक मिक्स नहीं करना है। फीलिंग तैयार है हमारी। तो अब हम चाशनी को चेक करेंगे। चाशनी भी बनकर तैयार है तो इसमें अब हम मैंने हल्का सा फूड कलर डाला है। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालिए, वरना मत डालिए। अब एक बर्तन में मैंने एक चम्मच मैदा लिया है और एक चौथाई चम्मच घी लिया है। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोनों मिक्स हो गया है। इन्हें ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, बहुत हल्का सा ही मिक्स करना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। अब डो को मैंने चार हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। इसकी पतली रोटियां बनाकर इस पर ये बैटर लगाकर इस तरीके से रोल बनाकर हम इसे कट कर लेंगे और इसकी पतली पतली पूरियाँ बनाएंगे। पूरियाँ एकदम ट्रांसपेरेंट बनानी है हमें, जिससे चाशनी जो है अंदर तक आराम से चली जाए। और इस तरह से हमें gujiya के शेप को बना लिया। आप जिस तरह से बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं। होली है तो मैंने कुछ नया ट्राई किया है, आप भी कर सकते हैं। इस तरह से बाकी गुजियों को भी हम बना लेंगे। और अब हम तेल को गर्म करेंगे। तेल हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बिल्कुल लो फ्लेम पर ही हमें gujiya को फ्राई करना है।
इसे ज़्यादा भी फ्राई नहीं करना है, क्योंकि इसका लेयर बहुत पतला बनाया है मैंने। इसे दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे और ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा। फ्लेम को ज़्यादा हाई नहीं करना है, मीडियम टू लो पे ही फ्राई करेंगे। gujiya हमारा फ्राई हो गया है तो इसे चाशनी में डालेंगे और निकाल लेंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक बाय।